आज हम आपके सामने फिर आजिर हैं अचार की एक नई रेसिपी के साथ आज हम बनाएंगे क्रस्टिक ग्रीन चिली अचार इसके लिए हमें चाहिए मिर्श, अदरग, लसन, नमक, हल्दी, अचार मसाला और तेल इसके लिए हमने सबसे पहले क्या किया है कि हरी मिर्श को धो के 2-3 घंटे के लिए धूप में सिखा दिया है अदरग भी धो के सुखा दिया है, लसन भी छील के धूप में सुखा दिया है ताकि इन सब का मौस्चर खतम हो जाए अब हम इन्हें काड के चौपर में चौप करेंगे हमने अपने चौपर में अद्रक, मिर्ज और लस्टन डाल दिया है अब हम इसमें डालेंगे हल्दी अचार मसाला नमक, और तील, इन सब को हम डाल यह आछी चौप करेंगे अब हम हम इन्हें चौप करने जा रहे हैं फिर आपको दिखाते हैं कैसा बना जोसतों हम इसमे हम इसमें ज्यादा महीम नहीं पीसना हि हमका और दरदराई है कीसा बना है हमने इसे चॉप कर लिया है अब देखते हैं कैसा बना है एकदम पर्फेक्ट बना है यह ना ज्यादा महीन पिसा है और ना ऐसे रह गया ना ही मोटा मोटा रह गया यह थोड़ा अच्छा सा को रसता रह गया अब हम इसे खाली करेंगे हमारा अचार चॉप होके एकदम रेडी होके तयार है अब आप भी इसे पनाएं और इसका आनन्द लें आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें सियर करें सस्क्राइब करें धन्यवाद